बहुजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें Ambedkarite People's Voice और बेल आइकन दबाएँ।
मैं Noratram Loroli, आप देखना शुरू कर चुके हैं Ambedkarite People's Voice. अगर आज मान्यवर साहब कांशीराम जी होती तो क्या करते, यही आप सोच रहे होंगे, क्योंकि आज सुबह से ही जैसे ही बसपा सुप्रीमो मायावती जी ने कांग्रेस पार्टी को छह विधायकों को व्हिप जारी किया कि आपको कांग्रेस के खिलाफ वोट देना है, तो आप लोग पूरी तरीके से कई सारे लोग जो विरोधी लोग हैं वो खड़े हो गए और ज्यादा से ज्यादा मायावती जी के ऊपर आरोप लगाना शुरू कर दिया। और आरोपों के अंदर जो मुख्य तौर से मुझे दो आरोप नजर आए जिनके मैं और जवाब है वो आप लोगों को देना चाहता हूं। पहला जो कमेंट और ज्यादा सोशल मीडिया पर सवाल जो खड़ा किया जा रहा है वो है कि बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती जी बीजेपी की B टीम है। और दूसरी आपको बताना चाहता हूं कि इस मामले के अंदर जो है सवाल खड़ा करता है कि मायावती जी को सीबीआई और ईडी से डर लगता है। अब आपको मैं इस दोनों ही सवालों का जवाब देना चाहता हूं। उससे पहले मैं आपको एक स्टेटमेंट और बताता हूं कि राजस्थान में बहुजन समाज पार्टी ने 2008 में और 2018 में छह छह विधायक जीते और दोनों ही टाइम, दोनों ही समय कांग्रेस की यहां सरकार है वो पूरी सरकार नहीं बन पा रही थी, उनके स्पष्ट बहुमत नहीं था, लेकिन उसके बावजूद भी बहुजन समाज पार्टी ने बिना किसी शर्त के, बिना किसी के व्यक्ति को मंत्री बनाने के दबाव में, ना ही कोई स्पेशल मांग रखी, बिना किसी मांग के बहुजन समाज पार्टी ने कांग्रेस पार्टी को बाहर से समर्थन देने का ऐलान किया और कहा कि सरकार बनाने में कांग्रेस पार्टी के हम साथ हैं। और आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी ने इसलिए वोट कांग्रेस के दिया ताकि भारतीय जनता पार्टी सरकार ना बना ले। आपको मैं एक चीज साफ बताना चाहता हूं कि अगर बहुजन समाज पार्टी शुरू में ही मध्य प्रदेश में बसपा के साथ, बीजेपी के साथ चली जाती बसपा, तो कांग्रेस सरकार एक साल भी वहां पर सरकार नहीं चला पाती, कमलनाथ एक दिन भी मुख्यमंत्री नहीं बनते। लेकिन बसपा सुप्रीमो मायावती जी की वजह से ही कमलनाथ की वहां पर सरकार बन पाई थी। आपको बताने की कोशिश करूं, लेकिन इतना सब कुछ करने के बाद भी राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दोनों ही बार बहुजन समाज पार्टी की पीठ में छुरा घोंपा। आप एक तरीके से साफ मुझे बताइए कि अगर आपका कोई दोस्त है और आप उस पर बार बार विश्वास करते हैं और उसके बावजूद भी वो आपके साथ विश्वासघात करता है तो आप उसके साथ क्या करेंगे? यहीं पर कांग्रेस पार्टी के साथ बहुजन समाज पार्टी ठीक वही कर रही है। यानी कि बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती जी ने कांग्रेस के मुंह पर वो तमाचा मारा है जो तमाचा कांग्रेस पार्टी ने उनके पीठ में छुरा भोंक कर काम किया था। आपको एक और जानकारी मैं देना चाहता हूं कि लोग कहते हैं कि सीबीआई और ईडी से मायावती जी डरती है। मैं आपको एक जानकारी देना चाहता हूं कि बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती जी बीजेपी के शासनकाल से पहले पहले ही जो है सरकार में रही थी, यानी कि भारतीय जनता पार्टी का सरकार 2014 में बनने के बाद मायावती जी के पास कोई सरकार नहीं आई, ना ही उनके पास कोई सत्ता है, ना ही कुछ है। यानी कि मायावती जी पर जितने भी आरोप लगे हुए हैं, जितने भी उनकी जांच है, वो सब की सब 2014 से पहले की है। और 2014 से पहले आपको बताने की कोशिश करूं और आपको जानकारी दूं तो यहां पर कांग्रेस पार्टी की शासन थी, मनमोहन सिंह की सरकारें थी, 10 साल तक मनमोहन सिंह की सरकार थी। और उसके अलावा भी बसपा के बनने के बाद आज इतने साल हुआ है कार्यकाल बसपा का, उस कार्यकाल में ज्यादातर समय कांग्रेस पार्टी की सरकार रही है। तो बसपा के खिलाफ या मायावती जी के खिलाफ कांग्रेस पार्टी ने बहुत बार जांच की, एक बार नहीं बल्कि कई बार सीबीआई जांच करवाई, ईडी की जांच करवाई। तो कांग्रेस पार्टी को इस बात को सार्वजनिक करना चाहिए कि बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती जी के खिलाफ जितनी बार उन्होंने सीबीआई जांच करवाई तो उस समय उनको क्या क्या मिला था ये जनता को बताना चाहिए। दूसरी बात, माया बसपा जो भारतीय जनता पार्टी है वो 2014 के बाद आई, इसलिए वो सीबीआई से चलो ठीक है, आज सीबीआई बीजेपी के पक्ष में है, लेकिन 2014 से पहले तो बीजेपी सीबीआई जो ईडी है वो पूरी तरीके से कांग्रेस पार्टी के हाथ में थी। तो कांग्रेस पार्टी ने मायावती जी अगर इतनी ही गलत थी तो मायावती जी को बचाया क्यों? मायावती जी के खिलाफ कार्रवाई कांग्रेस पार्टी ने क्यों नहीं की? इस बात को कांग्रेस पार्टी को जनता को जवाब देने की जरूरत है। साथ ही मैं आपको बताना चाहता हूं कि बहुजन समाज के जितने भी नेता है वो सारे के सारे नेता अच्छे होंगे या बुरे होंगे, उनमें लाख कमियां होंगी, लेकिन मैं आपको साफ बताना चाहता हूं कि बीजेपी और कांग्रेस के नेताओं से हमेशा ही वो बेहतर रहेंगे। यानी कि बहुजन समाज पार्टी के या अखिलेश यादव के या तमाम जितने भी राजनीतिक बहुजन समाज के जितने नेता है उनमें लाख बुराइयां होगी, लाख कमियां होगी, लेकिन वो बीजेपी और कांग्रेस से हमेशा ही बेहतर रहेंगे, इसमें कोई दो शक नहीं है। और ये आपको समझने की बहुत ज्यादा जरूरत है। मैं यहां पर साफ तरीके से कहना चाहता हूं कि आज की तारीख में अगर मान्यवर साहब कांशीराम जी होते, क्योंकि मान्यवर साहब कांशीराम हमेशा ही एक बात कहते थे कि येन केन प्रकारेण किसी भी प्रकार सत्ता बहुजन समाज के हाथ में होनी चाहिए और जैसे का तैसा करारा जवाब भी जो देना जरूरी है, तभी जाकर राजनीति में जिंदा होने की परिभाषा महसूस होती है। और एक बार नहीं, बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक मान्यवर साहब कांशीराम जी ने बीजेपी और कांग्रेस को कई बार उन्होंने आपको बता दें कि अपने फल के नीचे कुचला था। एक वीडियो वायरल होता है सोशल साइट पर, अगर आपने देखा नहीं तो उसमें मान्यवर साहब कांशीराम जी से पत्रकार ये सवाल करता है कि आप कहते हैं कि कांग्रेस पार्टी बीजेपी दोनों है, वो नागनाथ और सांपनाथ है, तो फिर आप बीजेपी से गठबंधन क्यों करते हैं? तो मान्यवर साहब कांशीराम जी ने एक सवाल सीधा सीधा कहा था कि कांग्रेस पार्टी के खिलाफ हम इसलिए हैं क्योंकि कांग्रेस पार्टी धीमे तरीके से डसती है और बीजेपी जो है सीधा डंक मारती है, इसलिए हम बीजेपी के साथ गठबंधन करके बीजेपी के फन को अपने कुचलने का प्रयास करते हैं, अपने नीचे दबाकर रखते हैं, जबकि कांग्रेस पार्टी का जो धीमा जहर है उसको हम जड़ से ही मिटाने की कोशिश करते हैं। इस बात को बहुजन समाज को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। मिलेंगे इस वीडियो में अपडेटों के साथ, तब तक आपसे लेते विदा। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।